नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Sonu study classes YouTube channel में। दोस्तों, मैं आप लोग को एनसीईआरटी बुक क्लास ट्वेल्थ इतिहास चैप्टर चार, विचारक विश्वास और इमारतें पर प्रश्न उत्तर मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। प्रश्न नंबर एक, क्या उपनिषदों के दार्शनिकों के विचार नियतिवादियों और भौतिकवादियों से भिन्न थे? अपने जवाब के पक्ष में तर्क दीजिए। उत्तर, हाँ, उपनिषदों के दार्शनिकों के विचार नियतिवादियों और भौतिकवादियों के विचार से पूर्णतः भिन्न थे। इसकी भिन्नता के निम्नलिखित आधार थे। नियतिवादियों और तथा भौतिकवादियों के विचार नियतिवादियों के अनुसार इंसान के सुख दुख नियति द्वारा निर्धारित मात्रा में दिए गए हैं, इन्हें चाहकर भी बदला नहीं जा सकता। बुद्धिजीवी लोग सोचते हैं कि वह अपने सद्गुणों द्वारा उन्हें बदल देंगे, किंतु यह असंभव है। अतः इंसान को अपने हिस्से के सुख दुख सुख दुख को भोगना ही पड़ता है। इसी प्रकार भौतिकवादी मानते हैं कि संसार में दान पुण्य नामक चीज़ों का कोई महत्व नहीं है। दान पुण्य करने की दान पुण्य करने की अवधारणा पूरी तरह से निराधार है। मरणोपरांत कुछ भी शेष नहीं रहता। परमात्मा और पुण्यात्मा दोनों नष्ट होकर पंचतत्व में विलीन हो जाते हैं। उपनिषद उपनिषदों के दार्शनिक विचार उत्तर लिखिए। उत्तर लिखित विचारों में आत्मा परमात्मा को कोई महत्व नहीं दिया गया है, जबकि उपनिषदों के अनुसार मानव जीवन का परम उद्देश्य आत्मा को परमात्मा में विलीन कर स्वयं परम ब्रह्मा हो जाना है। प्रश्न नंबर दो, जैन धर्म की महत्वपूर्ण शिक्षाओं को संक्षेप में लिखिए। उत्तर, जैन धर्म की प्रमुख शिक्षाएं इस प्रकार हैं। जैन धर्म के अनुसार मानव जीवन का चरम लक्ष्य निवारण प्राप्ति है। इसे प्राप्त करने के लिए त्रिरत्न का पालन करना अतीतात आवश्यक है। यह तीन रत्न है। नंबर एक, सम्यक ज्ञान अर्थात अज्ञान को दूर करके ज्ञान प्राप्ति की दिशा में प्रत्यक्ष करना। ज्ञान की प्राप्ति तीर्थकरों के उपदेशों का अनुसरण करने से ही हो सकती है। नंबर दो, समन्वयक दर्शक दर्शन दर्शन ध्यान अर्थात तीर्थकरों ने में विश्वास रखना तथा सत्य के प्रति श्रद्धा रखना। नंबर तीन, समन्वयक चरित्र आचरण अर्थात अच्छे आचरण अथवा कार्य करना। जैन धर्म के अनुसार संपूर्ण विश्व प्राणवान है।
सृष्टि के कण कण में चाहे वह जड़ है या चेतन, आत्मा का निवास है। अर्थात आत्मा केवल मनुष्यों, पशु, पक्षियों आदि में ही नहीं, अपितु पेड़ पौधों, पत्थरों, जल, वायु आदि सभी में है। अतः जड़ चेतन किसी की भी हिस्सा नहीं, हिंसा नहीं करनी चाहिए। जैन मान्यता के अनुसार मनुष्य के कर्म ही उनके जन्म और पूर्व जन्म के चक्र को निर्धारित करते हैं। मनुष्य जो कार्य, जो कर्म करता है उसका फल एकत्रित होता रहता है और उस कर्मफल को भोगने के लिए ही आत्मा को बार बार जन्म लेना पड़ता है। कर्मों का नाश करके ही मनुष्य पुनर्जन्म के चक्र से छुटकारा पा सकता है। कर्मों का विनाश त्याग और तपस्या के द्वारा ही किया जा सकता है। संसार त्याग के बिना कर्मों से छुटकारा नहीं पाया जा सकता है। इसलिए जैन परंपरा में मुक्ति प्राप्ति के लिए विवाह विहारों में निवास करना अनिवार्य बताया गया है। जैन धर्म पांच व्रतों अर्थात अहिंसा, चोरी न करना, झूठ न बोलना, ब्रह्मचर्य का पालन करना और धन इकट्ठा न करना के पालक पर अत्यधिक बल देता है। जैन साधुओं और साध्वियों के लिए इन व्रतों का पालन करना अत्यावश्यक है। प्रश्न नंबर तीन, सांची के स्तूप के संरक्षण में भोपाल की बेगमों की भूमिका की चर्चा कीजिए। उत्तर, उन्नीसवीं सदी में भोपाल के शासकों और यूरोपियों ने सांची के स्तूप को बचाने में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। यूरोपीय शुरू से ही सांची के स्तूप में दिलचस्पी दिखाते रहे। फ्रांसीसियों ने तो सांची के पूर्वी तोरण द्वार को फ्रांस के संग्रहालय में ले जाने की अनुमति भी मांगी। अंग्रेजों की भी यही इच्छा थी, परंतु शाहजहां बेगम ने दोनों को सांची की प्लास्टर ऑफ पेरिस की बनी प्राकृतियाँ प्राकृतियाँ देखकर संतुष्ट न कर दिया। इस तरह सांची की मूल कृति को भोपाल राज्य भोपाल राज्य में अपने स्थान पर बनाए रखा। शाहजहां बेगम और उनकी उत्तराधिकारी सुल्तान जहां बेगम ने इस प्राचीन स्थान के रख रखाव के लिए बहुत सा धन दिया। उन्होंने वहाँ एक संग्रहालय और अतिथिशाला का निर्माण करवाया, जहाँ जॉन मार्शल ने कई पुस्तकें लिखी, जिनके प्रकाशन के लिए भी बेगमों के दान, बेगमों ने दान दिया। यह भी भाग्य की बात है कि यह रेल ठेकेदारों और निर्माताओं की नज़र से बचा रहा जो ऐसी चीज़ों को यूरोप संग्रहालय में ले जाया, ले जाना चाहते थे। आज इसकी मरम्मत और संरक्षण का कार्य भारतीय पुरातत्व विभाग कर रहा है। प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित संक्षिप्त अभिलेख को पढ़िए और जवाब दीजिए। महाराजा हुविष्क एक कुपा कुषाण शासक के तैंतीसवें साल के तैंतीसवें साल में गर्म मौसम के पहले महीने के आठवें दिन त्रिपिटक जानने वाले भिक्षु, बल्कि शिष्य शिक्षा त्रिपिटक त्रिपिटक जानने वाली बुद्धिमिता की बहन की बेटी भिक्षुणी धनवंती ने अपने माता पिता के साथ मधुवन मधुवन में सम, में बोधिसत्व की मूर्ति स्थापित की। नंबर एक, धनवंती ने अपने अभिलेख की तारीख कैसे निश्चित की? नंबर दो, आपके अनुसार उन्होंने बोधिसत्व की मूर्ति क्यों स्थापित की? नंबर तीन, वह अपने किस रिश्तेदारों का नाम लेती है? नंबर चार, वह कौन से बौद्ध ग्रंथों को जानती थी? नंबर पाँच, उन्होंने यह पाठ किससे सीखे थे? उत्तर, धनवंती ने तत्कालीन कुषाण शासक हुविष्क के शासनकाल के तैंतीसवें वर्ष में गर्म गर्म तैंतीसवें वर्ष में गर्म मौसम के पहले महीने के आठवें दिन का उल्लेख करके अपने अभिलेख की तारीख निश्चित की। नंबर दो, धनवंती ने बौद्ध धर्म में अपना विश्वास प्रकट करने हेतु और स्वयं को भिक्षुणी सिद्ध करने हेतु मधुवन में बोधिसत्व की मूर्ति की स्थापना की। नंबर तीन, इस अभिलेख में उसने अपनी मौसी माँ की बहन बुद्धि बुद्धमिता के नाम का उल्लेख किया है। वह भी यह एक बौद्ध भिक्षुणी थी। उसने भिक्षुणी वाला और अभिभावकों के भी नामों का उल्लेख किया है। नंबर चार, धनवंती बौद्ध धर्म के ग्रंथ त्रिपिटक।
टक को जानती थी। नंबर पाँच, उसने यह धार्मिक ग्रंथ भिक्षुणी बुद्धिमत्ता अपनी मौसी से सीखा था। धनवंती भिक्षुणी बाला की पहली महिला शिष्य थी। नंबर, प्रश्न नंबर पाँच, आपके अनुसार स्त्री पुरुष पुरुष संघ में क्यों जा, जाते थे? उत्तर, हमारे अनुसार स्त्री पुरुष संघ में इसलिए जाते थे क्योंकि वहाँ वह धर्म का नियमित ढंग से अध्ययन, विचार, विमर्श, मनन, उपासना आदि कर सकते थे। वे यहाँ विचार विमर्श के साथ साथ प्रचारकों और अध्यापकों के माध्यम से भी धर्म को जान सकते थे, वह उसे व्यवहार में लगा सकते थे। बौद्ध संघ में कुछ नियम और उपनिय, उपनियम रचे गए थे। सभी बौद्ध भिक्षुकों को संघ में रहकर उन नियमों का पालन करना होता था। सभी भिक्षुकों को संघ की अनुशासन में रहना उचित ढंग से अपने विचारों को दर्शाना होता था। भिक्षुकों को नियमानुसार भिक्षा मांगकर ही अपना भोजन और अन्य सामग्री जुटानी होती थी। संघ में उन्हें अध्ययन, अध्यापन भी कराया जाता था। मोक्ष प्राप्ति या निवारण के लिए उनसे बताए गए मार्ग सिद्धांतों और उन भिक्षाओं का अनुसरण करवाया जाता था। निम्नलिखित पर एक संक्षिप्त निबंध लिखिए, लगभग 500 शब्दों में। उत्तर। प्रश्न नंबर छः, सांची की मूर्तिकला को समझने में बौद्ध साहित्य के ज्ञान से कहाँ तक सहायता मिलती है? उत्तर, सामान्यतः सांची की मूर्तियाँ को, मूर्तियों को देखकर अथवा उत्कीर्ण चित्रों को देखकर यह अनुमान लगाना कठिन हो जाता है कि इसका, इनका चित्रण किन संदर्भों में किया गया है अथवा उनका क्या अभिप्राय है। किंतु बौद्ध साहित्य सांची की मूर्तिकला को समझने में हमारी महत्वपूर्ण सहायता करता है। बौद्ध ग्रंथों के अध्ययन से सांची की मूर्तियों में उल्लेखित सामाजिक एवं मानव जीवन की अनेक बातों को समझने में दर्शक को महत्वपूर्ण सहायता मिलती है। उदाहरण के लिए सांची के उत्तरी तोरण द्वार के एक भाग पर एक चित्र है। इस चित्र में घास फूस से बनी झोपड़ियाँ, पेड़, स्त्री पुरुष और बच्चे दिखाई देते हैं, जिससे लगता है कि इसमें ग्रामीण दृश्य का चित्रण किया गया है। किंतु सांची की मूर्ति कला का गहनता पूर्वक अध्ययन करने वाले कला इतिहासकारों के अनुसार मूर्ति कला के इस अंश में वेसांतर जातक की एक कथा के दृश्य को दिखाया गया है। वेसांतर जातक में एक ऐसे दानी राजकुमार का उल्लेख है जिसने अपना सब कुछ एक ब्राह्मण को दान में दे दिया और स्वयं अपनी पत्नी और बच्चों के साथ जंगल में रहने के लिए चला गया। इससे स्पष्ट हो जाता है कि इतिहासकार मूर्तियों का अध्ययन संबंध ग्रंथों की सहायता से करते हैं और लिखित साक्ष्यों के साथ तुलना करके ही मूर्तियाँ की व्याख्या करते हैं। बौद्ध चरित्र लेखन ने भी बौद्ध मूर्तिकला को समझने में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। विद्वान इतिहासकारों ने बौद्ध चरित्र लेखन की भांति भली भांति समझकर बौद्ध मूर्तिकला की व्याख्या करने का सफल प्रयास किया है। बौद्ध चरित्र लेखन में हमें स्पष्ट उल्लेख मिलता है कि बुद्ध ने एक वृक्ष के नीचे ध्यान करते हुए बोधि अर्थात ज्ञान की प्राप्ति की थी। अतः अनेक प्रारंभिक मूर्तिकारों द्वारा बुद्ध की उपस्थिति को प्रतीकों के माध्यम से दिखाने का प्रयत्न किया गया। उन्हें बुद्ध का चित्रांकन मानव रूप में किया नहीं किया। उदाहरण के लिए बौद्ध मूर्तिकला में रिक्त स्थान बुद्ध की ध्यान की दशा का प्रतीक बन गया। इसी प्रकार स्तूप को महापरिनिर्वाण निर्वाण महापरिनिर्वाण निबान का प्रतीक मान लिया गया। चक्र महात्मा बुद्ध द्वारा सारनाथ में दिए गए पहले उपदेश का प्रतीक बन गया। हमें याद रखना चाहिए कि बुद्ध ने वाराणसी के पास सारनाथ के मृगदीव हिरणकुंज में आषाढ़ पूर्णिमा को अपना पहला उपदेश दिया था, जो धर्म चक्र प्रवर्तन, धर्म के पहियों को घुमाना के नाम से प्रसिद्ध हुआ। सांची ने पशुओं के अत्यधिक सुंदर एवं सजीव चित्रों को आकन आकन किया गया है। मुख्य रूप से हाथी, घोड़े, बंदर एवं गाय, बैल के चित्र अंकित किए गए हैं। जातक ग्रंथों के अध्ययन से स्पष्ट होता है कि सांची में दिखाए गए अनेक दृश्य जातकों में वर्णित पशु कथाओं से संबंधित है। कुछ विद्वानों के मतानुसार इन पशुओं का आकन संभवतः सजीव दृश्यों के द्वारा दर्शकों को आकर्षित करने के लिए किया गया था। हमें याद रखना चाहिए कि प्राय पशुओं को मानव गुणों के प्रतीकों के रूप में भी प्रयोग किया जाता था। उदाहरण के लिए हाथी को शक्ति एवं ज्ञान का प्रतीक माना जाता था। इन प्रतीकों में कमल तथा हाथियों के मध्य दिखाई गई एक महिला की मूर्ति विशेष रूप से उल्लेखनीय है। हाथियों को अभिषेक करने की मूर्तियों में उस महिला पर जल छिड़कते हुए दिखाया गया है। कुछ विद्वान इस मूर्ति को बुद्ध की माता माया बताते हैं तो कुछ सौभाग्य की देवी गजली, गज, गजलक्ष्मी उल्लेखनीय है कि लोकप्रिय गजलक्ष्मी को प्राय हाथियों के साथ दिखाया जाता है। कुछ विद्वानों का विचार है कि संभवतः उपासक इसका संबंध माया और जयलक्ष्मी दोनों के साथ मानते हैं। लोक परंपराओं से संबंधित साहित्य से भी सांची की मूर्तिकला को समझने में महत्वपूर्ण सहायता मिलती है। उल्लेखनीय है कि सांची में उत्कीर्ण अनेक मूर्तियों का संबंध प्रत्यक्ष रूप से बौद्ध धर्म से नहीं था। इन मूर्तियों का आकन लोक परंपराओं से प्रभावित होते हुए किया गया था। उदाहरण के लिए सांची स्तूप के तोर, तोरण द्वार पर सुंदर स्त्रियों की मूर्तियों, मूर्तियाँ की, मूर्तियाँ भी उत्कीर्ण की गई है। उन्हें तोरण द्वार के किनारे एक पेड़ की टहनियाँ पकड़कर झूलते हुए दिखाया गया है। प्राय में विद्वान यह सोचकर हैरान थे कि तोरण द्वार पर इस मूर्ति का आकन क्यों किया गया, क्योंकि इन मूर्ति का त्याग और तपस्या से कोई प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष संबंध दृष्टिगोचर नहीं होता था। किंतु अन्य साहित्यिक परंपराओं का अध्ययन करने के बाद विद्वान इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि मूर्ति सालभजिका की है, जिनका संस्कृत ग्रंथों में उल्लेख मिलता है। लोक परंपरा के अनुसार सालभजिका के स्पर्श से वृक्ष फूलों से भर जाते हैं और उनमें फल लगने लगते थे। इससे यह स्पष्ट होता है कि बौद्ध धर्म में प्रवेश करने वाले लोगों ने अपनी परंपराओं एवं धारणाओं का परित्याग नहीं किया, अपितु इनसे बौद्ध धर्म को समृद्ध बनाया। विद्वान इतिहासकारों का विचार है कि सांची की मूर्तियाँ में पाए जाने वाले अनेक प्रतीकों अथवा चिन्हों को भी लोक परंपराओं से लिया गया था। उल्लेखनीय है कि जिस कला में प्रतीकों का प्रयोग किया जाता है, उनके अर्थ की व्याख्या अक्षर नहीं थी, जानी जाती। उदाहरण के लिए बौद्ध मूर्ति कला में पेड़ का अभिप्राय केवल एक पेड़ से नहीं है, अपितु उनका चित्रांकन महात्मा बुद्ध के जीवन की एक महत्वपूर्ण घटना के प्रतीक के रूप में किया जाता है। इतिहासकार कलाकृतियों के निर्माताओं की परंपराओं को समझकर ही प्रतीकों को समझने में समर्थ हो जाते, हो सकते हैं। प्रश्न नंबर सात, चित्र चार दशमलव एक और चित्र चार दशमलव दो में सांची के लिए गए दो परिदृश्य दिए गए हैं। आपको इनमें क्या नजर आता है? वास्तविक कला पेड़ पौधों और जानवरों को ध्यान से देखकर तथा लोगों के काम धंधों को पहचान कर यह बताए, बताइए कि इनमें से कौन से ग्रामीण और कौन से शहरी परिदृश्य हैं। उत्तर, सांची का स्तूप ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण माना जाता है। यहाँ के मूर्ति कला का चित्र चित्रकला को समझने में बौद्ध साहित्य का साहित्य और लोक परंपराओं से महत्वपूर्ण सहायता मिलती है। चित्र चार दशमलव एक, इसको ध्यानपूर्वक देख, देखने से यह स्पष्ट हो जाता है कि इनमें ग्राम, ग्रामीण दृश्य को अंकित किया गया है। इसमें लताओं, पेड़ पौधों और पशुओं को दर्शाया गया है। विशेष रूप से गाय, भैंस और हिरण को चित्रित किया गया है। चित्रित किया गया है। इस चित्र के शीर्ष भाग में बने पशुओं के चित्रों और उनके साथ बने बौद्ध भिक्षुओं के चित्रों को देखने से ऐसा प्रतीत होता है जैसे वे अपनी सुरक्षा को लेकर इसी तरह आश्वस्त हैं, जबकि निचले भाग में पशुओं के कटे हुए सिर और धनुष बाण लिए कुछ लोगों को दिखाया गया है। इससे स्पष्ट होता है कि बौद्ध धर्म से पूर्व ब्राह्मण धर्म में अनेक जटिलताओं का समावेश हो गया था। यहाँ तक कि बलि प्रथा को भी महत्व दिया जाने लगा था। चित्र आप देख लीजिए, चित्र चार दशमलव एक।
चित्र आप देख लीजिए। चित्र चार दशमलव दो, इसमें कुछ मजबूत लंबे लंबे स्तंभ और उनके नीचे जाली का दृश्य कार्य दिखाया गया है। इन स्तंभों के ऊपर विभिन्न मवेशी और कुछ अन्य वस्तुओं को चित्रित किया गया है। स्तंभों के माध्यम से बौद्ध धर्म के अनुयायियों को विभिन्न शारीरिक आकृतियों में बैठे हुए, खड़े हुए, एक दूसरे को निहारते हुए तथा विभिन्न प्रकार के हाव भाव की अभिव्यक्ति करते हुए दिखाया गया है। स्तंभ के ऊपरी सिरों पर उल्टे रखे हुए कलश जिन पर डिवाई डिजाइन जिन पर डिजाइन बने हैं, दर्शाया गया है कि इस चित्र के निचले भाग में कुछ स्तंभ भिक्षुणियों के विभिन्न आकार हाव भाव और किसी इमारत के डिजाइन को संभवतः किसी स्तंभ के बाहरी हिस्से से संबंधित है। दिखाया गया है हमारे विचार अनुसार चित्र नंबर चार दशमलव एक ग्रामीण क्षेत्रों से और चित्र नंबर चार दशमलव दो राजा शहरी परिदृश्य और महलों से संबंधित है। चित्र आप देख लीजिए। चित्र चार दशमलव दो। प्रश्न नंबर आठ, वैष्णववाद वैष्णववाद और शैववाद के उदय से जुड़ी वस्तु कला और मूर्ति कला के विकास की चर्चा कीजिए। उत्तर 600 ईस्वी पूर्व से 600 ईस्वी तक के काल में वैष्णववाद और शैववाद का भी प्रयास विस्तार का भी पर्याप्त पर्याप्त विस्तार हुआ। वैष्णववाद और शैववाद इन दोनों परंपराओं में एक देवता विशेष की पूजा पर विशेष बल दिया जाता था। वैष्णव परंपरा में विष्णु और विष्णु को और शैव परंपरा में शिव को सर्वाधिक महत्वपूर्ण देवता माना जाता है। दोनों परंपराएँ पौराणिक हिंदू धर्म से संबंधित थी और दोनों के अंतर्गत मूर्ति कला का विशेष विकास हुआ। मूर्ति कला का विकास अवतारवाद की भावना वैष्णव धर्म की एक महत्वपूर्ण विशेषता थी। इसमें विष्णु के अवतारों की पूजा पर बल दिया गया। विष्णु के अनेक अवतारों की मूर्तियाँ बनाई गई। अन्य देवी देवताओं की भी मूर्तियाँ बनाई गईं। शिव का चित्र अंक प्राय उनके प्रतीक लिंग के रूप में किया गया, किया जाता था। प्राय मनुष्य के रूप में उनकी मूर्तियों की, मूर्तियाँ भी बनाई जाती थी। सभी चित्रणों का आधार का आधार देवी देवताओं से जुड़ी मिश्रित अवधारणाएँ थी। देवी देवताओं को विशेषताओं एवं उनके प्रतीकों का चित्रांकन उनके शिरोवस्त्र, आभूषणों, आयुधों और बैठने की मुद्रा के द्वारा किया जाता था। ऐसा प्रतीत होता है कि देश के भिन्न भिन्न भागों में विष्णु के भिन्न भिन्न रूप लोकप्रिय हैं, जिससे मूर्तिकला के विकास को विशेष प्रोत्साहन मिला। निस्संदेह सभी स्थानीय देवताओं को विष्णु का रूप मान लेना एकीकृत धार्मिक परंपरा के निर्माण की दिशा में उठाया गया एक महत्वपूर्ण कदम था। विद्वान इतिहासकार इन मूर्तियों से जुड़ी कथाओं का भली भांति अध्ययन करके ही अप, उनके अंकन का वास्तविक अर्थ समझने में सफल हुए हैं। इनमें से अनेक कथाओं का उल्लेख प्रथम सहस्रावधि के मध्यकाल में ब्राह्मणों द्वारा रचित पुराणों में मिलता है। इनकी रचना सामान्य संस्कृत श्लोकों में की गई थी। परंपरा के अनुसार इन्हें ऊँची आवाज़ में पढ़ा जाता था ताकि सभी तक उनकी आवाज़ पहुँच सके। पुराणों की अधिकांश कथाओं का विकास लोगों के पारंपरिक मेलजोल के परिणाम स्वरूप हुआ। व्यापारियों, पुजारियों एवं सामान्य स्त्री पुरुषों के एक साथ एक स्थान से दूसरे स्थान पर आवागमन के परिणाम स्वरूप उनके विश्वासों एवं अवधारणाओं का परस्पर आदान प्रदान होता रहता था। जैसा कि पहले भी उल्लेख किया जा चुका है कि वासुदेव कृष्ण मथुरा क्षेत्र के महत्वपूर्ण स्थानीय देवता थे, किंतु धीरे धीरे उनकी पूजा का विस्तार लगभग संपूर्ण देश में हो गया था। वास्तुकला का विकास, मंदिरों का निर्माण। उल्लेखनीय है कि विचाराधीन काल में देवी देवताओं के निवास के लिए अनेक मंदिरों का भी निर्माण किया गया। प्रारंभिक मंदिरों में एक चौकोर कमरा होता था, जिसे गर्भगृह के नाम से जाना जाता था। इनमें एक दरवाज़ा होता था। उपासक इन दरवाजे से मूर्ति की पूजा करते।
करने के लिए अंदर प्रवेश कर सकता था। धीरे धीरे गर्भद्वार के ऊपर एक ऊँची संरचना बनाई जाने लगी, जिसे शिखर कहा जाना जाता था। मंदिर की दीवारों पर सुंदर भित्ति चित्रों को उत्कीर्ण किया जाता था। कालांतर में मंदिर स्थाप स्थापत्य में महत्वपूर्ण विकास हुआ। मंदिरों में विशाल सभास्थलों, ऊँची दीवारों तथा सुंदर तोरण द्वारों का भी निर्माण किया जाने लगा। कुछ मंदिरों में जल आपूर्ति का भी प्रबंध किया जाता था। इस काल की स्थापत्य कला अधिकांश रूपों में धर्म अनु अनुप्रमाणित थी। इन काल में अनेक मंदिरों का निर्माण हुआ, जिसमें, जिनमें देवगढ़ का देवा सो देवा देशावतार मंदिर देशावतार मंदिर, भूमरा का शिव मंदिर, नचना का पार्वती मंदिर, तिगवा का विष्णु मंदिर तथा भीतर गाँव का मंदिर अपनी उत्कृष्ट कला के लिए उल्लेखनीय है। प्रारंभिक मंदिरों की एक महत्वपूर्ण विशेषता यह थी कि इनमें से कुछ मंदिरों का निर्माण पहाड़ियों को काटकर और खोखला करके कृत्रिम गुफाओं के रूप में किया गया था। कृत्रिम गुफाओं बनाने बनाने की परंपरा बहुत पहले से प्रचलन में थी। सर्वाधिक प्राचीन कृत्रिम गुफाओं का निर्माण ईसा पूर्व तीसरी शताब्दी में किया गया था। इन गुफाओं का निर्माण मौर्य सम्राट अशोक के आदेश से आजीव, आजीविक संप्रदाय के संतों के लिए किया गया था। दक्षिण भारत में कुछ उत्कृष्ट कोटि की शैलकृत गुफाओं का निर्माण हुआ। अजंता की गुफाएँ स्थाप स्थापत्य कला का एक उल्लेखनीय नमूना है। उनके स्तंभ अत्यधिक सुंदर एवं भिन्न भिन्न डिजाइनों वाले हैं तथा उनकी आंतरिक दीवारों एवं छतों को सुंदर चित्रों से सुसज्जित किया गया है। मध्य प्रदेश में बाघ में स्तूप गुफाएँ और विहार गुफाएँ पर्वतों को काटकर बनाई गई हैं। एलोरा की गुफाएँ शैलकृत गुफाओं का उल्लेखनीय उदाहरण है। इस काल में पहाड़ी पहाड़ी के एक तरफ़ के पूरे खंड की कटाई करके भव्य एकाश्रमीय मंदिरों का निर्माण किया गया। इन मंदिरों की एक महत्वपूर्ण विशेषता थी एक बड़ा कक्ष तथा सुंदर नक्काशीदार स्तंभ। सातवीं शताब्दी में पल्लव राजा महेंद्र वर्मन तथा नरसिंह वर्यम वर्मम ने माम मामल्लपुरम में अनेक स्तंभों वाले विशाल कक्षों तथा सात एकाश्रमीय मंदिरों का निर्माण करवाया। इन्हें सामान्यतः रथ मंदिर के नाम से जाना जाता है। इस परंपरा का सर्वाधिक विकसित रूप आठवीं शताब्दी के एलोरा के कैलाशनाथ मंदिर के मंदिर में देखने को मिलता है। इसमें पूरी पहाड़ी को काटकर उन्हें मंदिर का रूप दिया गया है। इस प्रकार यह कहना उचित ही होगा कि वैष्णववाद और शैववाद में उदय ने मूर्ति कला और वास्तु कला के विकास को अत्यधिक प्रोत्साहन दिया। प्रश्न नंबर नौ, स्तूप क्यों और कैसे बनाए जाते थे? चर्चा कीजिए। स्तूप क्यों बनाए जाते थे? उत्तर, स्तूप संस्कृत का एक शब्द है जिसका अर्थ है ढेर। सामान्यतः स्तूप महात्मा बुद्ध अथवा किसी अन्य पवित्र भिक्षु के अवशेषों जैसे दांत, भस्म आदि अथवा किसी पवित्र ग्रंथ पर बनाए जाते थे। अवशेष स्तूप स्तूप के केंद्र में बनाए गए एक छोटे से कक्ष में एक पेटिका में रख दिए जाते थे। स्तूप बनाने की परंपरा संभवतः बुद्ध से पहले ही प्रचलित प्रचलित रही होगी, किंतु स्तूपों को बुद्ध और बौद्ध धर्म के प्रतीक के रूप में विशेष प्रसिद्धि मिली। अशोक अशोकावदान नामक बौद्ध ग्रंथ से उल्लेख मिलता है कि मौर्य सम्राट अशोक ने महात्मा बुद्ध के अवशेषों के नाम अवशेषों के भाग प्रत्येक महत्वपूर्ण शहर में बांटकर उन पर स्तूप बनाने का आदेश दिया था। दूसरी शताब्दी ईस्वी ईसा पूर्व तक भरहुत, सांची और सारनाथ जैसे स्थानों पर महत्वपूर्ण स्तूप बनवाए गए बनवाए जा चुके थे। स्तूप कैसे बनाए जाते थे? स्तूप प्राय दान के धन से बनाए जाते थे। स्तूप बनाने के लिए दान राजाओं जैसे सातवाहन वंश के राजा, धनी व्यक्तियों, शिल्पकारों एवं व्यापारियों की श्रेणियों और यहाँ तक कि भिक्षुओं और भिक्षुणियों के द्वारा ही दिए जाते थे। स्तूपों की वेदिकाओं तथा स्तंभों पर मिले अभिलेखों से इनके निर्माण और सजावट के लिए दिए जाने वाले दान का उल्लेख मिलता है। अभिलेखों में दानदाताओं के नामों और कभी-कभी उनके ग्रामों अथवा शहरों के नामों, व्यवसायों और संबंधियों के नामों का भी उल्लेख मिलता है। उदाहरण के लिए सांची स्तूप में एक प्रवेश द्वार का निर्माण विदिशा के हाथी दांत का काम करने वाले शिल्पकारों के संघ द्वारा करवाया गया था। स्तूप की निर्माण योजनाओं एक गोलाकार आधार पर एक अर्ध गोलाकार गुंबद बनाया जाता था, जिन्हें अड़ कहा जाता था। अड़ के ऊपर एक और संरचना होती थी, जिन्हें हामिका कहा जाता था। हामिका छज्जे जैसी संरचना होती थी, जिनका निर्माण ईश्वर के आसन के रूप में किया जाता था। हार्मिका के ऊपर एक सीधा खम्भा होता था, जिसे यष्टि कहा जाता था। इसके ऊपर छतरी लगी होती थी, जिसे छतर, छतरावली कहा जाता था। पवित्र स्थल को सांसारिक स्थान से पृथक करने के लिए इनके चारों ओर एक वेदिका बना दिया, बना दी जाती थी। सांची और भरहुत के स्तूपों में किसी प्रकार की साज सज्जा नहीं मिलती। इनमें केवल पत्थर की वेदिकाएँ और तोरण द्वार हैं। पत्थर की वेदिकाएँ लकड़ी अथवा बाँस के घेरे के समान थी। चारों दिशाओं में बनाए गए तोरण द्वार पर सुंदर नक्शकारी, नक्शा, नक्शकारी की गई थी। भक्तजन पूर्वी तोरण द्वार में प्रवेश करने, करके सूर्य के पथ का अनुसरण करते हुए परिक्रमा करते थे। कालांतर में स्तूप के टीलों को भी ताखों एवं मूर्तियों से अलंकृत किया जाने लगा। अमरावती और पेशावर के आधुनिक पाकिस्तान में शाहजी की ढेरी स्तूप इनके सुंदर उदाहरण हैं। मानचित्र कार्य, प्रश्न नंबर दस। विश्व के रेखांकित मानचित्र पर उन इलाकों पर निशान लगाइए जहाँ बौद्ध धर्म का प्रसार हुआ। उपमहाद्वीपीय से इन इलाकों को जोड़ने वाले जल और स्थल मार्गों को दिखाएँ। उत्तर, संकेत, भारत, अफगानिस्तान, नंबर तीन जापान, नंबर चार पाकिस्तान, नंबर पाँच यूनान, नंबर छः कोरिया, नंबर सात श्रीलंका, नंबर आठ चीन। विश्व का रेखांकित मानचित्र लेकर विद्यार्थी स्वयं करें। परियोजना कार्य कोई एक। प्रश्न नंबर ग्यारह, इन अध्याय में चर्चित धार्मिक परंपराओं में से एक परंपराओं में से क्या कोई परंपरा आपके अड़ोस पड़ोस में मानी जाती है? आज किन धार्मिक ग्रंथों का प्रयोग किया जाता है? इन्हें कैसे संरक्षित और इस प्रेषित किया जाता है? क्या पूजा में मूर्तियाँ, मूर्तियों का प्रयोग होता है? यदि हाँ तो क्यों? यह मूर्तियाँ इन अध्याय में लिखी गई मूर्तियों से मिलती जुलती हैं या अलग हैं? धार्मिक कृतियों के लिए प्रयुक्त इमारतों की तुलना प्रारंभिक स्तूपों और मंदिरों से करें। उत्तर स्वयं करें। प्रश्न नंबर बारह, इस अध्याय में वर्णित धार्मिक परंपराओं से जुड़े अलग अलग काल और इमारत इलाकों की कम से कम पाँच मूर्तियों और चित्रों की तस्वीरों, तस्वीरें इकट्ठा कीजिए। उनके शीर्षक काटकर प्रत्येक तस्वीर दो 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 लोगों को दिखाइए और उन्हें इसके बारे में बताने को कहिए। उनके वर्णनों की तुलना करते हुए अपनी खोज की रिपोर्ट लिखिए। उत्तर स्वयं करें। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और नेक्स्ट वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वाचिंग.